इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 30 अप्रैल तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि हमारी वन ईयर की मेंबरशिप आप अवेल कर सकते हैं, जिसके अंतर्गत आपको चैनल पर अपलोड होने वाली Current Affairs video PDF format में मिल जाएगी। इसके लिए आप टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हैं और ये मेंबरशिप आपकी एक साल के लिए वैलिड रहेगी। इसमें आपको daily Current Affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती हैं। और जो भी हम टॉपिक वाइज वीडियोस बनाते हैं, जैसे कि अपॉइंटमेंट्स, ऑबिचुरीज और, अ, first in India and world, ठीक है, days and themes, books and authors, इन सभी की भी पीडीएफ आपको इस मेंबरशिप में मिल जाएगी। मेंबरशिप पाने का लिंक आपको फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। कोई भी आपकी क्वेरी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। किस बैंक ने मर्चेंट स्टैक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So ICICI bank launched merchant stack platform. तो देखिए, ये एक डिजिटल बैंकिंग सेवाओं का एक समूह है जो विशेष रूप से खुदरा व्यापारियों के लिए तैयार किया गया है। तो खुदरा व्यापारी इन कॉन्टैक्टलेस सेवाओं का लाभ आईसीआईसीआई बैंक के मोबाइल ऐप इंस्टाबिज, ये जो इनकी एक ऐप है, ये इंस्टाबिज, इसकी सहायता से उठा सकते हैं। तो क्या-क्या यहाँ पर सुविधाएं दे रहे हैं ये? Zero balance current account, instant credit facilities, digital store management facilities, loyalty programme. और अगर कोई मर्चेंट, कोई व्यापारी जो ई कॉमर्स कंपनीज हैं इनके साथ अपना जो है यहाँ पर अपना बिजनेस ले जाना चाहता है, ऑनलाइन ले जाना चाहता है, तो उसकी भी सुविधा यहाँ पर दी जा रही है। तो इंस्टाबिज जो आई, आईसीआईसीआई बैंक की एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड करके यहाँ से ये सभी जो बैंकिंग फैसिलिटीज़ हैं ये एक ही जगह मिल सकती है। आईसीआईसीआई बैंक की अगर बात करें तो इसके एमडी एंड सीईओ हैं संदीप बख्शी और हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। फ्रेंड्स, हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक से जुड़े Current Affairs रिवाइज कर लेते हैं। तो फास्टैग इशू करने के लिए आईसीआईसीआई बैंक ने फ़ोनपे के साथ पार्टनरशिप की है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने जापान के एमयूएफजी बैंक के साथ एमओयू साइन किया है। आईसीआईसीआई बैंक ने एमएसएमईज को जो है प्रीपेड कार्ड इश्यूज कराने के लिए नियो के साथ टाई अप किया है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने अपना पहला S O F R linked transaction इसको एग्जीक्यूट किया है। एस ओ एफ आर का मतलब है सिक्योर्ड ओवरनाइट फंडिंग रेट। साथ ही I S I, साथ ही, अ, आईसीआईसीआई बैंक ने ग्रेटर चेन्नई कॉरपोरेशन और चेन्नई स्मार्ट सिटी लिमिटेड इनके साथ जो है पार्टनरशिप करके नमा चेन्नई स्मार्ट कार्ड इसको लॉन्च किया है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने इंस्टा एफएक्स मोबाइल ऐप इसको भी लॉन्च किया है अपने फॉरेक्स पार्टनर्स के लिए।
साथ ही फ्रेंड्स आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ये पहली प्राइवेट नॉन लाइफ इंश्योरर बन गई है जिसने गिफ्ट सिटी गांधीनगर में आईएफएससी इंश्योरर इंश्योरेंस ऑफिस खोला है। तो फ्रेंड्स ये सभी Current Affairs हमने प्रीवियस एडिशंस में अपने कवर किए हुए हैं, प्रीवियस सेशंस में यहाँ पर आपके रिवीजन पर्पस के लिए बताए गए हैं। ठीक है, तो ये जनवरी 2021 से अब तक के आपके Current Affairs रिवाइज हो गए हैं आईसीआईसीआई बैंक से रिलेटेड। आगे बढ़ते हैं। बीआरओ द्वारा चीन के साथ सीमा पर सड़क परियोजनाओं के लिए पहली महिला अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Vaishali S Hiwase has been appointed by the BRO as the first woman officer for road projects along border with China. तो फ्रेंड्स बीआरओ यानी बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन ने वैशाली एस हिवासे को, जो भारत का चाइना के साथ जो बॉर्डर है, यहाँ पर जो भी रोड प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, तो उसके लिए इनको जो है एक ये सुपरवाइज करेंगी अब उन प्रोजेक्ट्स को, तो फर्स्ट वुमेन ऑफिसर नियुक्त किया है। अगर हम बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इसकी स्थापना 7 मई 1960 को हुई थी और इसके डायरेक्टर जनरल हैं लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी। और फ्रेंड्स बीआरओ हाल ही में न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि बीआरओ का एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है प्रोजेक्ट दंतक, तो इसने भूटान में 60 साल कंप्लीट कर लिए हैं। तो भूटान में जो है सड़क सीमा बनाने का जो कार्य है वो प्रोजेक्ट दंतक, तो यहाँ पर दंतक यूनिट है ये बीआरओ की, ये इस कार्य को करती है। आगे बढ़ते हैं। भारत सरकार में वित्त सचिव के रूप में किसे नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So T V Somanathan has been designated as the finance secretary in the Indian government. तो फ्रेंड्स ये जो टी वी सोमनाथन है ये एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी है और इनको जो है फाइनेंस सेक्रेटरी के रूप में बनाया गया है, नियुक्त किया गया है। आपको बता दें, देखिए पहले आप ये समझ लीजिए कि जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है इसमें ये पांचों डिपार्टमेंट्स आते हैं, department of economic affairs, department of expenditure, department of revenue, department of financial services, department of investment and public asset management. अब इन पांचों डिपार्टमेंट के अलग-अलग, ठीक है, सबका इंडिविजुअल एक सेक्रेटरी होते हैं, इसके अलग सेक्रेटरी, इसके अलग सेक्रेटरी, इसके अलग और इन सभी के अलग, ठीक है। तो अब इन सभी पांचों सेक्रेटरी में जो भी सीनियर मोस्ट सेक्रेटरी होता है उसको फाइनेंस सेक्रेटरी जो है बनाया जाता है। तो यहाँ पर जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर के जो सेक्रेटरी हैं टीवी सोमनाथन, ये सबसे सीनियर मोस्ट हैं, तो इनको फाइनेंस सेक्रेटरी बनाया गया है। बाकी सेक्रेटरी भी देख लेते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज में सेक्रेटरी हैं देबाशीष पांडा और आपका department of investment and public asset management जिसे, जिसे दीपम बोलते हैं, तो यहाँ पर सेक्रेटरी हैं तुहिन कांता पांडे और डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स में सेक्रेटरी हैं अजय सेठ, रेवेन्यू सेक्रेटरी हैं तरुण बजाज।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस आईआईटी में भारत के पहले थ्री मुद्रित घर का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So union finance minister Nirmala Sitharaman inaugurated India's first 3D printed house at IIT Madras. तो आईआईटी मद्रास के कैंपस में स्थित है, इंडिया का पहला थ्री प्रिंटेड हाउस है ये। किसके द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है? T V A S T A, तो आस्था आप इसको बोल सकते हैं, तो इनके द्वारा इसे मैन्युफैक्चर किया गया है। हाल ही में एल सी ए तेजस से किस हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा option D. So Python five, ठीक है, ये एयर टू एयर मिसाइल है और इसको एल सी ए तेजस से जो है सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया है। ये आप देख भी सकते हैं, ठीक है, यहाँ से ये निकली है मिसाइल। अच्छा, तो ये देखिए आप, पहले तो एल सी ए की फुल फॉर्म क्या है? लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, ठीक है। तो एल सी ए तेजस में अब जो है ये पाइथन फाइव जो कि एयर टू एयर मिसाइल है। फ्रेंड्स ये याद रखना आप ये कि ये जो है एयर टू एयर मिसाइल है, ठीक है। यहाँ से भी इस तरह से भी क्वेश्चन घुमाया जा सकता है कि ये किस तरह की मिसाइल है, एयर टू एयर मिसाइल है। तो इसको अब जो तेजस है इसमें अब ऐड कर दिया गया है। ये फ्रेंड्स इजरायली ओरिजिन की फिफ्थ जनरेशन मिसाइल है, ये आप याद रखिएगा। और इसको गोवा में, ठीक है, यहाँ पर टेस्ट किया गया है इसका गोवा में, तो इसको तेजस से टेस्ट फायर किया गया है। और ये जो है लॉक ऑन आफ्टर लॉन्च, ये इसमें जो है ये सुविधा है इसमें लॉक ऑन आफ्टर लॉन्च, ये प्रॉपर्टी है इसकी। देखिए इसमें क्या होता है, सबसे पहले जो हेलीकॉप्टर है, ठीक है, जैसे ये तेजस है, एयरक्राफ्ट है, ठीक है, तो ये एक टारगेट अपना सेट करता है, ठीक है, और फिर मिसाइल जो है इसमें से छोड़ दी जाती है। तो मिसाइल उस वक्त जो है, मिसाइल का कोई टारगेट नहीं होता है, मिसाइल को केवल एक फ्रीली छोड़ दिया जाता है एटमॉस्फेयर में, ठीक है। जब मिसाइल को छोड़ दिया जाता है उसके बाद कुछ दूरी तय करने के बाद, ठीक है, लॉन्च कर दिया गया है, ठीक है, लॉक ऑन आफ्टर लॉन्च, जब लॉन्च कर दिया गया उसके बाद जो वो मिसाइल है वो अपने आप जो है अपना टारगेट देखती है, टारगेट को चुनती है और तब उसको जो है हिट करती है। तो इसका मतलब है ये लॉक ऑन आफ्टर लॉन्च, मतलब लॉन्च के बाद उसने अपने टारगेट को लॉक कर दिया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो तेजस है ये फ्रेंड्स एक single engine fourth generation multi role light fighter है, ठीक है। किसके द्वारा डिजाइन किया गया है? एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी एडीए ने किसके साथ मिलकर किया है? जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की जो एक ये aircraft research and design centre है, इसके साथ मिलकर लॉन्च किया है, ठीक है, इसको डेवलप किया है। किसके लिए? इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी के लिए।
निम्नलिखित में से किसने घातक वायरल तंत्रिका परिगलन रोग के लिए भारत का पहला टीका विकसित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Central Institute of Brackish Water Aquaculture has developed India's first vaccine for deadly viral nervous necrosis disease. और फ्रेंड्स, इस जो इन्होंने ये इंडिया की फर्स्ट वैक्सीन जो लॉन्च की है, इसका नाम है सी आई बी ए नोडावैक आर. ठीक है, किसके लिए लॉन्च की है? वायरल नर्वस नेक्रोसिस के लिए। ये फ्रेंड जो है, जो फिशेज होती हैं, जो मछली होती हैं, उनकी स्पीसीज को सबसे ज़्यादा अफेक्ट करती हैं। ठीक है, अच्छा, किस केंद्र शासित प्रदेश के लगभग चौदह हज़ार चार सौ इक्यानवे हेक्टेयर क्षेत्र को कृषि मंत्रालय द्वारा जैविक प्रमाणित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So about 14,491 hectare area in Andaman and Nicobar Union Territory has been certified as organic by the Agriculture Ministry. तो ऑर्गेनिक का मतलब तो आप समझते हैं कि जहाँ पर आर्टिफिशियल केमिकल्स जो है यूज़ नहीं किए जा रहे हो, इस तरह की खेती होती है या इस तरह की भूमि होती है, ठीक है, उसको ऑर्गेनिक कहते हैं। अगर सिंपल शब्दों में, इससे सिंपल नहीं बताया जा सकता, ठीक है, यही सबसे सिंपल मैंने आपको दो वर्ड में बता दिया है कि आर्टिफिशियल केमिकल्स यहाँ पर यूज़ नहीं होते हैं, उसे ऑर्गेनिक बोला जाता है, ठीक है। अच्छा, अब क्या किया है भारत सरकार ने यहाँ पर एक पार्ट को, अंडमान एंड निकोबार की एक जगह को, ठीक है, एक हिस्से को ऑर्गेनिक सर्टिफाइड कर दिया है। किसके तहत? लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन स्कीम के तहत। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, अब यहाँ पर जो फार्मर्स हैं, ये जो भी आप देखते होंगे ऑनलाइन भी ऑर्गेनिक फूड बेचे जाते हैं, है ना, और कई तरह से पैकिंग भी होकर आते हैं, कई अलग-अलग तरह की यूनिट्स भी लगी रहती हैं जहाँ पर ऑर्गेनिक फूड आपको मिल जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर अपने प्रोडक्ट्स को बेच सकें, क्योंकि सर्टिफाइड कर दिया गया है कि यहाँ पर अगर खेती हो रही है तो वो जो है, जो भी प्रोड्यूस वहाँ से हो रहा है वो ऑर्गेनिक है, ठीक है। तो ये फ़ायदा यहाँ पर रहेगा। अच्छा, अगर हम अंडमान एंड निकोबार की बात करें तो कैपिटल पोर्ट ब्लेयर है, यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर है एडमिरल देवेंद्र कुमार जोशी। और फ्रेंड्स यहाँ पर तीन डिस्ट्रिक्ट हैं, एक तो निकोबार डिस्ट्रिक्ट है जिसकी कैपिटल कार निकोबार है, और साउथ अंडमान डिस्ट्रिक्ट है जिसकी कैपिटल पोर्ट ब्लेयर है, और north and middle Andaman district है जिसकी कैपिटल मायाबुंदेर है। आपको बता दें कि अंडमान आइलैंड्स पर फ्रेंड्स सेंटिनलीज पीपल ये रहते हैं, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा कि कहाँ पर पाए जाते हैं, अंडमान आइलैंड्स पर। और 10 डिग्री चैनल आपको पता ही होगा कि अंडमान आइलैंड को निकोबार आइलैंड से सेपरेट करता है। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने किस आईआईटी के साथ अनुसंधान और विकास के लिए एक त्वरक केंद्र स्थापित करने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? और इसका सही आंसर होगा option D. So Ministry of Housing and Urban Affairs has signed an MOU with IIT Kharagpur to set up an accelerator centre for research and development.
निम्नलिखित में से किसने विकलांग लोगों के लिए दुनिया का पहला डिओड्रेंट लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Degree has launched the world's first deodorant for people with disabilities. देखिए, जो ये डिग्री है ये यूनिलीवर जो कंपनी है इसका एक ब्रांड है, तो इसने जो डिसेबल पीपल होते हैं उनके लिए जो है डिओड्रेंट लॉन्च किया है। अंतर्राष्ट्रीय जैज़ दिवस हर वर्ष हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, thirtieth of April. तो थर्टीथ ऑफ अप्रैल को इंटरनेशनल जैज़ डे मनाया जाता है, ठीक है। अच्छा, ये आपको पता ही होगा कि जैज़ जो है ये एक काफ़ी फेमस एक म्यूजिकल फॉर्म है जो कि अमेरिका में ओरिजिनेट हुई थी, ठीक है, वहाँ के लोग ज़्यादा पसंद करते हैं और 30 अप्रैल को ये मनाया जाता है इंटरनेशनल जैज़ डे। तो यूनेस्को और यूनेस्को ने जो है इस डे को जो है परिमाणित किया हुआ है, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है काफ़ी। फोर्ब्स इंडिया की 30 अंडर 30 सूची में शामिल की गई बेंगलुरु की उद्यमी का नाम बताइए, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option C, Vibha Harish. So Vibha Harish जो है ये एक बेंगलुरु बेस्ड एंटरप्रेन्योर है और इनको फोर्ब्स एशिया की 30 अंडर 30 लिस्ट में शामिल किया गया है। और ये जो है इनकी एक फर्म है कॉस्मिक्स, जहाँ पर कि ये हर्बल न्यूट्रिशन और प्लांट बेस्ड सप्लीमेंट ये सभी बनाती हैं, ठीक है। तो इसके लिए इन्हें फोर्ब्स एशिया 30 अंडर 30, ठीक है, में इनको शामिल किया गया है। सुमंगला जो जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये एक प्रसिद्ध क्या थी? तो फ्रेंड्स ये काफ़ी प्रसिद्ध ऑथर रही है, ठीक है, और बच्चों के लिटरेचर पर इन्होंने काफ़ी कुछ लिखा है मलयालम में। और इनका वैसे नाम लीला नंबूदरीपाद है, लेकिन इनको जो है सुमंगला के नाम से जाना जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, लीला नंबूदरीपाद, ठीक है, या सुमंगला दोनों एक ही हैं ये। और ये इनके कुछ फेमस वर्क हैं जिनमें कि मिथाई पोथी, ये काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कभी-कभी पूछ लिया जाता है फ्रेंड्स, हालांकि काफ़ी रेयर केस होता है, ठीक है, पूछ लिया जाता है कि जिनका हाल ही में निधन हो गया है तो इनमें तो चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, फिर पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सा वर्क इनका रहा है, ठीक है, कौन किस बुक को इन्होंने लिखा है, ठीक है, इस तरह से भी पूछ लेते हैं क्वेश्चन। जैसे अगर आप आरबीआई ग्रेड बी का एग्जाम देंगे तो उसमें सीधा-सीधा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है कि ये जिनका निधन हो गया है, ठीक है, ये क्या थे। डायरेक्ट वहाँ पर क्या होता है, कई बार मैंने भी नोटिस किया है, कई बार क्या होता है वहाँ पर आपको उनका वर्क दे दिया जाता है कि जिनका हाल ही में निधन हो गया है तो बताइए इन चारों में से इन या पांचों में से इनका इनका वर्क कौन सा है, ठीक है, यानी इनका जो इन्होंने जो लिखा है, जो किताब लिखी है, कुछ जो नॉवल लिखा है वो कौन सा है, तो इस तरह से पूछ लेते हैं। तो इसलिए आप इन सबको भी ध्यान से देखा कीजिए।
अब देख लेते हैं फ्रेंड्स प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. What is the capital of Suriname? Paramaribo, ये साउथ अमेरिका की जो है स्मॉलेस्ट कंट्री है। Where is the headquarters of Interpol located? Lyon, France. Which film has won the Oscar for Best Documentary Feature at the 93rd Academy Awards? My Octopus Teacher. Surjit Singh Deswal is the Director General of which Central Armed Police Force ITBP? Who has become the first player in history to score 6000 runs in the Indian Premier League? Virat Kohli. अब देखते हैं फ्रेंड्स आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है, तो आप वीडियो को एक लाइक जरूर किया कीजिए और शेयर भी कर सकते हैं। What is the capital of Burkina Faso? Which country's first vaccine against COVID nineteen is named Butanvac? Which film has won the Oscar for Best Documentary Short Subject at the 93rd Academy Awards? Who is the Director General of National Security Guard NSG? What is the theme of International Dance Day that was celebrated on April 29th, 2021? So friends, इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें ज़रूर से बताया कीजिए। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप ज़रूर देखें। अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.